आज में लेकर आई हूँ आपके लिए ऐसा रामबा नुस्खा जो आपके लटके हुए पेट को मात्र पंद्रा दिन में अंदर करतेगा अगर आप भी lockdown में फसे हुए हैं और अपने belly fat से अपने बढ़ते हुए वजन से day by day tension में आते जा रहे हैं तो don't worry आज का मेरा ये रामबा नुस्खा आपके बढ़ते हुए वजन को कंट्रोल करने के साथ साथ आपकी लटके हुए पेट को बिलकुल अंदर करेगा आपके चर्वी को मौम की तरह पिगलाएगा इन फाक्ट पेट ही नहीं अगर आपके शरीर में आपके कंधे आपकी बाजू आपकी थाइस आपका side fat आपका bra fat जहां भी आपके शरीर में fat है उसको बहुत अच्छे तरीके से पिगलाने का काम करेगा इस नाच्छल तरीके को follow करके आप अपने 40 की कमर हो या 36 की हो तो easily 3 से 4 इंचिस कम कर सकते हैं और एक महीने में आप अपना 5 से 6 किलो बजन घटा सकते हैं और इसके साथ one second एक good news भी है ये good news है कि अगर आपको diabetes है अगर आपको PCOD की समस्या है या hypertension है या कोई भी ऐसी problem है ज जादा वोकाउट नहीं कर सकते तो भी आपको घबराने की जुरूएत नहीं क्योंकि आज का मेरा ये रामबानुसका आपकी वजन को बहुत अच्छ तरीके से कंट्रोल करेगा और इतना विजिवल रिजल होगा कि आपके जानने वाले भी आपसे पूछने लगेंगे कि आ अकोता हूम्वार करना है होम्वर के ही ही है कि चानल को सब्सक्राइब वीडियो पसंद आरा है तो लाइक करना है और जम कर शेय करना है क्योंकि ये लॉक्ड दूसरों का भला कर तो ये जीओ शेय करके तो चालिए बढ़ते हैं गयो के तादाना गाईज हमारा फर्स प्रस को यानि अपनी तुमी है और को अंगेज नहीं करा यह हमारी सबसे बिगेस्ट मिस्टेक है क्योंकि जब तक अपने हम को अंगेज नहीं करेंगे तब तक हमारा बैली लटका ही रहेगा आप कितनी सारी साइस करते हैं अपका फेस पतला हो जाता है लेकिन आपका पेट जो है बिल्कुल खतम नहीं होता और उसको खतम करने के चकर में आपकी स्किन डल पड़ने लगती है आपकी स्किन मुर्जास ही जाती है तो आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगी पेट को श्रिंक करने का एंगेज करने का को जो आपके लटके हुए पेट को अंदर करेगा आपके शेप देगा आपके पेट में कट दिखने शिरू हो जाएंगे अब जाएंगे तो चारिए इसके लिए आपको क्या करना है आप देख सकते हैं मेरा भी पेट बाहर है तिके अब मैं क्या करूंगी को एंगेज कर रही हूँ नोटिस कर रही हुआ मेरे साइट के कट साइट के प्रॉपर कट दिख रहे है दिन दुबारा मैंने लूज किया दुबारा एंगेज किया सेंग यही प्रोसेस आपको हमेशा करना है जैसे आप चल रहे हैं तो अपनी पुजिशन सही रखिए चाती को पीछे रखिए कंतों को पीछे रखिए चाती को बाहर ताकि आपके मसल्स एंगेज रहें लेटे हुए हैं तो लेटे लेटे ही एक्सरसाइस पूरे दिन में कम से कम 10 से 12 करें अपने कोड को अंदर करें श्रिंक करें यह आपके कोर मसल को यानि आपके पेट की मसल्स को टोन कर देगा एकदम टाइथ कर देगा इतना भैतरी और तरीका है ना जो आपके लटके हुए पेट को बहुत जल्दी श्रिंक करेंगा तो प्लीज इसको ट्रॉय करें चलिए अब बढ़ते हैं अपनी सेकिंड रामबान नुस्खे की तरफ गाइस हमारा दूसरा वेट लॉस हैक है नाचरल रामबान नुस्खा स्नोवा का बायस लिंद यह स्नोवा का बायस लिंद आपके शरी में जिद्धी चरपी को पिलाने का काम करेगा स्पेशली अगर आपको PCOD पेशंट है आप डाइबिटिक पेशंट है थायरेट है आपको या हाइपर टेंशन है या फिर आपको कोई भी समस्या है या फिर आप डिलिवरी के बाद जो आपका पेट लटक गया है अपना आपका जो बॉड़ी वेट बढ़ गया उसको मैने करने चाहिए और स्पेशली इस लॉक्डाउन ताइम में जब हमारे घर में बहुत तरह के पकवान बन रहे हैं और हमारी नाग हमेशा किचन की तरफ खुसी रहती है तो प्लीज उस पकवानों को ट्राय करिए बट अपने शरीर के साथ खिलवार मत करिए इस नुवा के बा इंग्रीडियंट जो एफेक्टिव है उनसे मिलके बना है फॉर्स है गार सीनय कमबोजिया जो वाइटमिन C का बहुत अच्छा सोर्स होता है जो आपके वेट लॉस में हिल्प करता है आपके एक्स्ट्राविंग को जो आपको हर समय कुछ ना कुछ खाने का मन करता है उसक कोफी अस्ट्राव्यम पार्च आपके मेटापॉलिसम रेड को फास्ट करते हैं आपको नोटिस करा होगा जिन लोगों को थारेड होता है वो कहते है कि हमने पानी पिया तो विमारा शरीर फूल जाता है एक्जाटली क्योंकि उनका मेटापॉलिसम रेड बहुत स्लो हो जा weight loss journey को एकदम से किक देना चाहते हैं तो प्लीज इस supplement को एक बार जरूर करें तो बारा मुझे बोल ला ही नहीं पड़ेगा आप अपने आप इसको फॉलो करना शुरू करेंगे और बहुत लोगों के मांड में मित होता है किस को छोड़ तेंगे तो हमारा बोड़ी फूल करेंगे आपके जिद्धी चर्वी को पिकलाएगी आपके मेंटरबॉलिजम को फास्ट करेंगी तो यह वह वाली स्लिम्मिंग पिल्स नहीं है जो आप मार्किट में अननाश्रल वाली मिलती है तो डोंट वरी इसली इसको इसको अपना वसन कम करना चाहते हैं तो ज़रूर करें आपको बहुत बेनेफिट होगा इसमें थर्ड इंक्रीडियन है पिपर निगम जो काले मिर्श में भी पाया जाता है और यह पिपरीं होता है यह हमारे ग्रीन कॉफी एस्ट्राक्ट और साथ में जो दूसरा अगाल सीने कमभूजी है इसकी एब्सॉप्शन को बढ़ अब बात आजाती है इसको लेना कहा से है तो स्नोवा की बायोस्लिम को आफ खाली पेट नोमल गरम पानी से उसके एक घंटे बादी आपको अपना ब्रेकफास करना है और ऐसे ही शाम के डिनर जब आप करेंगे उससे एक घंटा पहले आपको उसकी एक टाबलेक लेनी है त अगर अभी भी आप अपने बसन को और तीजी सी कम करना चाहते हैं तो मेरा ये तीसरा है ज़रूर फॉलो करें ये फॉलो करना बहुत ही असान है और इतना जाता अच्छा रिजर देगा कि आपके वेट लॉस जर्ली को और फास्ट कर देगा और बूस्ट कर देगा ये है वर वजरु आसन की बहुत ज़दा फायते हैं ये आपके पेट में होने वाली आसड़िटी ब्लॉटिंग आपको कब्स और आपका पेट फूलना साथी साथ जॉप का पेट बहार आचुका है आपका वजन बहुत ज़दा बढ़ रहा है उसको बहुत अच्छे तरीके से कंट् मिनट तक लेकर जाना है इसके लिए आप जमीन पर एक दरी बिछा लीजे या आप इसको बेट पे भी फॉलो कर सकते हैं इसके लिए आप अपनी टांगो को पीछे के तरफ फोल्ड कर लीजे फोल्ड करने के बाद अपनी कमर को सीधा करिए और आपने एक पैक के यह आपने बच्चों को भी फॉलो करवाएं क्योंकि इसन को दिमाग भी तेज होगा यह उनकी कॉंसेंट्रेशन पावर को बढ़ाता है स्ट्रेस को कम करता है और एक आपको अच्छी नीन देता है और आपका फिजीक बहुत ही अच्छा और ग्रेस फॉल हो जाएगा तो जरूर इसको फॉलो करें तो आज का मेरा यह बहतरीन वाला वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करिए कि किसने स्टोवा की बायोसनिंप पर्चेस करी और किसने वाक्यूम प्रोसेस और यह वाला प्रोसेस फॉलो किया और आपके बदलाव आ रहे हैं या आपके मन में कोई सवाल है तो आप मुस्से बूच सकते हैं बात कर सकते हैं जरूर आपसे लाइ सेशन रखोंगी और आपके सारे सवालों कर जवाब दोंगी मिस्स यू, लव यौल, अपना खयाल रखना, अपने श्वरीर के साथ खिलवार बिलकुर मत करना, टेक किर, स्टे हिल्दी